नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 13 जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में मिले Covid-19 के 6000 से ज्यादा मामले। Bihar से उत्तर प्रदेश जाने के लिए एक और हाईवे को केंद्र सरकार ने दी मंजूरी। Bihar में बढ़ते Covid-19 संक्रमण की समीक्षा के बाद आया फैसला। Bihar के 25 आईएएस अफसर 5 राज्यों में बने केंद्रीय पर्यवेक्षक। Bihar में बढ़ते Covid-19 संक्रमण की समीक्षा के बाद आया फैसला। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में मिले Covid-19 के 6000 से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में 6413 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव केसेस की संख्या अट्ठाईस हजार छह सौ उनसठ पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 80, अरवल में 44, औरंगाबाद में 71, बांका में 72, बेगूसराय में एक सौ चौरानवे, भागलपुर में 121, भोजपुर में 74, बक्सर में 65, दरभंगा में 142, east Champaran में 109, Gaya में 185, गोपालगंज में 11, जमुई में 220, jehanabad में 133, kaimur में 39, कटिहार में 112, khagaria में 63, kishanganj में 85, lakhisarai में 28, madhubani में 117, madhepura में 127, munger में 143, Muzaffarpur में 294, nalanda में 177, nawada में 58, patna में 2014, purnea में एक सौ सत्तावन, rohtas में 69, saharsa में 108, samastipur में 506, saran में 207, shiekhpura में 11, sheohar में 8, sitamarhi में 96, siwan में 87, supaul में 81, vaishali में 134, West Champaran में 110 मामलों की पुष्टि हुई है। इसके अलावा दूसरे राज्यों से आए कुल मिलाकर एक सौ एक वहीं दूसरे राज्यों से आए 61 और मामले पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके अलावा बीते दिन में पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर के 1,80,407 सैंपल की जांच की गई। वहीं इस दौरान 2802 मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। अब 3 वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से बिजली दर को लेकर होगी सुनवाई। Bihar में बिजली की दरों को लेकर अब सुनवाई ऑनलाइन होने वाली है। कोविड के कारण South Bihar power distribution company, North Bihar power distribution company, Bihar grid company limited, Bihar state power transmission company limited और स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर की याचिकाओं पर सुनवाई 3 दिन में ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से संपन्न होगी। इसके तहत ही वित्तीय वर्ष 2022-23 की बिजली दर को लेकर राज्य के 5 शहरों में होने वाली ऑनलाइन सुनवाई को भी Bihar विद्युत विनियामक आयोग ने टाल दिया है, जिसके बाद से ही अब जन सुनवाई में भाग लेने के इच्छुक लोगों को email documents dot B E R C at the rate Gmail dot com पर मेल कर सुनवाई से 2 दिन पहले तक अपनी डिटेल जानकारी देनी होगी। उनको अपना नाम, पता, संस्थान, पदनाम, उपभोक्ता खाता संख्या और मोबाइल नंबर बताना होगा ताकि उनको रजिस्टर किया जा सके।
भारतीय तटरक्षक ने निकाली रिक्तियां। भारतीय तटरक्षक ने engine driver Sarang Laskar, fire engine driver, fireman, civilian, motor transport driver, motor transport fitter, store keeper, spray painter, motor transport mechanic, lascar, multi tasking staff, चपरासी, अकुशल मजदूर के कुल मिलाकर छियानवे पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास मैट्रिकुलेशन और प्रासंगिक ट्रेड और कार्य अनुभव में आईटीआई डिप्लोमा की डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख इकतीस जनवरी 2022 तक आधिकारिक website www.indiancoastguard.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए यूआरएल से जाकर ले सकते हैं। Bihar में बढ़ते कोविड 19 संक्रमण की समीक्षा के बाद आया फैसला। Bihar में कोविड 19 संक्रमण की रोकथाम के लिए पहले ही के नियमों को यथावत लागू रखा जाएगा। 14 से 15 जनवरी को मकर संक्रांति पर्व के दौरान बाजार शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में भीड़ को नियंत्रित करने के लिए विशेष अभियान भी चलाया जाएगा। इसको लेकर बीते दिन सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में आपदा प्रबंधन समूह की बैठक हुई थी। इस बैठक में कोविड 19 संक्रमण की वर्तमान स्थिति और इस पर नियंत्रण के लिए किए जा रहे उपायों की समीक्षा की गई। बैठक के बाद मुख्य सचिव सुबहानी ने बताया कि राज्य में फिलहाल कोविड नाइन्टीन से स्थिति काबू में है। अधिकांश मरीज होम आइसोलेशन में है और अमूमन पांच से सात दिन में स्वस्थ हो रहे हैं। लिहाजा अलग से कोई नया प्रतिबंध नहीं लगाया जाएगा। पूरे हालात की समीक्षा करने के बाद जिलाधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि पूर्व के नियमों का कड़ाई से पालन सुनिश्चित कराएं। विशेषकर भीड़ भाड़ को नियंत्रित करने के लिए बाजार, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, बस अड्डों के साथ रेलवे स्टेशन में विशेष निगरानी रखी जाए। Bihar में फसल सहायता योजना का निबंधन होगा शुरू। किसानों के लिए फसल सहायता योजना का निबंधन शुरू हो गया है, जो कि रबी किसानों के लिए वरदान साबित हो सकता है, जिसके तहत ही अब गेहूं के किसान 26 फरवरी तक अपना निबंधन करा सकेंगे। हालांकि ध्यान रहे कि फसलों के लिए अलग तारीख तय कर दी गई है, जिसके बाद आलू किसानों के लिए 31 जनवरी तक का समय तो अरहर के किसान 28 मार्च तक निबंधन करा सकेंगे। सरसों के लिए 28 फरवरी अंतिम तारीख तय की गई है। इसके बाद सरकार ने वर्तमान रबी फसल के लिए किसानों का निबंधन लेना शुरू कर दिया है। फसल कटनी रिपोर्ट आने पर लाभुकों की संख्या तय होगी। रिपोर्ट अगले महीने आने की उम्मीद है। Bihar के 25 आईएएस अफसर पांच राज्यों में बने केंद्रीय पर्यवेक्षक। हाल ही में निर्वाचन आयोग की तरफ से देश भर के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव को लेकर के तारीखों का ऐलान किया गया है, जिसके बाद से ही तैयारियां तेज हो गई हैं। वहीं Bihar में भी चुनाव को सफलतापूर्वक संपन्न करवाने के लिए बड़ा कदम उठाया गया है, जिसके तहत बीते दिन सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar कैडर के पच्चीस आईएएस अफसरों को चुनाव में प्रेक्षक बनाया गया। गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के विधानसभा के आम चुनाव में केंद्रीय पर्यवेक्षकों की बैठक बुलाई गई है। बैठक में Bihar कैडर के 25 आईएएस अफसर शामिल होंगे। इस संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी आईएएस अफसरों को इसकी जानकारी दी है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी Bihar के कार्यालय से सभी 25 आईएएस अफसर बैठक में भाग लेंगे।
ग्रामीण सड़कों की जानकारी नहीं देने वाले इंजीनियर की अब खैर नहीं। अब ग्रामीण सड़कों की जानकारी इंजीनियरों को देना अनिवार्य होगा। ऐसा नहीं करने वाले इंजीनियरों की खैर नहीं होगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि ऐसी शिकायतें सामने आ रही थी कि Bihar की ग्रामीण सड़कों की वास्तविक स्थिति की जानकारी इंजीनियर नहीं दे रहे हैं। अपलोड नहीं होने के कारण उन सड़कों की मरम्मत का काम बाधित हो रहा है। अब ग्रामीण कार्य विभाग ने ऐसे इंजीनियरों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई करने का निर्णय लिया है। आपको बता दें कि विभिन्न योजनाओं के तहत बन रही सड़कों की स्थिति पोर्टल पर ऑनलाइन अपलोड करनी होती है। इस बाबत विभाग की तरफ से नियमित अंतराल पर एक पत्र जारी किया जाता है, लेकिन इंजीनियरों की तरफ से इस आदेश की लगातार अनदेखी की जा रही है। हालांकि अब ऐसा करना उन्हें महंगा पड़ेगा। विधि महाविद्यालयों की मान्यता पर बार काउंसिलिंग लेगी फैसला। बीते दिन राज्य के सभी सरकारी और निजी 27 लॉ कॉलेजों की संबद्धता के मामले की सुनवाई की गई, जो कि Patna High Court में हुई। इस दौरान चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने कुणाल कौशल की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए बार काउंसिल ऑफ इंडिया को इंस्पेक्शन रिपोर्ट की कॉपी संबंधित पक्षों को देने का निर्देश दिया है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है जब इस मामले को लेकर सुनवाई हुई है। इससे पहले भी जब सुनवाई हुई थी उस दौरान हाईकोर्ट ने इन कॉलेजों का निरीक्षण कर बार काउंसिल ऑफ इंडिया को तीन सप्ताह में रिपोर्ट प्रस्तुत करने का निर्देश दिया था। साथ ही कोर्ट ने काउंसिल को जिन कॉलेजों को पढ़ाई जारी करने की अनुमति दी है वहां व्यवस्था संबंध और सुविधाओं के संबंध में हलफनामा दायर करने को कहा था। कोविड 19 को लेकर आज Patna High Court में होगी सुनवाई। Bihar में कोविड 19 संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसके बाद ही Patna High Court भी मामले में हो रही बढ़ोतरी को लेकर काफी सख्त है। एक कारण है कि Patna High Court आज सुनवाई करने वाला है, क्योंकि राज्य में कोरोना महामारी के नए वेरिएंट के बढ़ते प्रभाव के रोकथाम और नियंत्रित किए जाने के मामले पर सुनवाई आज यानी कि 13 जनवरी 2022 तक टली थी, जिसके बाद आज सुनवाई होगी। पिछली सुनवाई में कोर्ट के समक्ष राज्य सरकार की तरफ से एडवोकेट जनरल ललित किशोर ने इस महामारी के रोकथाम और नियंत्रित करने के लिए की जा रही कार्रवाइयों का ब्यौरा दिया था। कोरोना की स्थिति को देखते हुए Patna High Court में पिछले सप्ताह ऑनलाइन सुनवाई प्रारंभ हो चुकी है। इस मामले पर तेरह जनवरी दो हज़ार बाईस को सुनवाई होगी। अगले तीन दिनों तक आसमान में छाए रहेंगे बादल। पटना सहित पूरे Bihar में बीते दिन सुबह कोहरा देखने को मिला और ठंड से सड़कों पर सन्नाटा पसरा रहा। वहीं तेज हवा के साथ बारिश भी देखने को मिली। देर शाम को तो राजधानी पटना समेत कई जिलों में जोरदार बारिश भी हुई और ठनका के भी कई जगह पर गिरने की जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके बाद ही Bihar के लिए मौसम विभाग ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग की माने तो Bihar में चक्रवात के कारण मौसम बदल रहा है। तीन दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे, साथ ही कई जिलों में बूंदाबांदी के साथ बारिश भी होगी। मौसम विभाग की माने तो प्रदेश में अगले 48 घंटों तक मौसम खराब हो सकता है। इसके साथ ही कई इलाकों में ओलावृष्टि के साथ बारिश की संभावना है। वहीं मौसम विभाग की तरफ से भी चौदह जनवरी तक Bihar Bihar समेत छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, विदर्भ, तेलंगाना और तटीय आंध्र प्रदेश में बिजली और ओले गिरने के साथ साथ हल्की से मध्यम बारिश का अनुमान भी लगाया गया है। अब विशेष इकाई करेगी महिलाओं के खिलाफ गंभीर आपराधिक मामलों की जांच। Bihar के सभी जिलों में विशेष अन्वेषण इकाई का गठन किया जा रहा है। अब महिलाओं के खिलाफ होने वाली गंभीर अपराधों की त्वरित और वैज्ञानिक जांच की जाएगी, जिसको कि पुलिस मुख्यालय के आदेश पर बनाया गया है। मुख्यालय के आदेश पर बनी ये इकाइयां ऐसे मामलों में समय पर चार्जशीट कर जल्द ट्रायल शुरू करने का काम भी कर रही हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि महिलाओं के खिलाफ हो रही गंभीर आपराधिक मामलों के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान और साक्ष्य जमा करने के लिए राज्य के अंठानवे पुलिस अनुमंडल को विशेष किट भी उपलब्ध करवाई गई है। पुलिस मुख्यालय के अनुसार अभी purnea और nalanda में बाल मित्र डेस्क कार्यरत है। अन्य जिलों में इसको जल्द शुरू करने की प्रक्रिया जारी है। Bihar के किसानों को धान बेचने में आ रही दिक्कत तो तुरंत करें शिकायत। Bihar के किसानों को अगर धान की बिक्री करने में कोई भी परेशानी हो रही है तो तुरंत ही कॉल सेंटर में शिकायत कर सकते हैं। किसानों को हो रही समस्याओं को ध्यान में रखते हुए ही राज्य के किसानों की शिकायत जानने, सुनने और उनके समाधान के लिए सहकारिता विभाग ने सुगम कॉल सेंटर की स्थापना की है। इसका toll free number one eight zero zero one eight zero zero one one zero जारी किया गया है, जो चौबीसों घंटे और सातों दिन काम करेगा। सबसे खास बात यह है कि इस नंबर पर धान खरीद और फसल सहायता योजना के संबंध में किसान अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं या कोई जानकारी भी ले सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि राज्य में 45 लाख टन के विरुद्ध अभी तक तकरीबन 20 लाख टन धान की खरीद हो चुकी है, जो कि पिछले साल की तुलना में दोगुना है। हालांकि सरकार ने धान खरीदी बंद नहीं की है, बल्कि आगामी 15 फरवरी तक राज्य में धान खरीद होने वाली है, जिसके बाद उम्मीद है कि इस बार Bihar सरकार रिकॉर्ड तोड़ धान की खरीदारी करेगी। इस योजना के तहत Bihar में बारहवीं पास युवा घर बैठे बैठे पा सकते हैं चौबीस हजार रुपए। अगर आप भी बारहवीं पास हैं और घर बैठे बैठे कमाने की सोच रहे हैं तो आपके पास बिना नौकरी के चौबीस हजार रुपए पाने का मौका है, क्योंकि अब आप मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना का लाभ उठा सकते हैं। सबसे खास बात यही है कि इस योजना के तहत स्टूडेंट्स को दो साल के लिए प्रतिमाह एक हजार रुपए की राशि प्रदान की जाती है, यानी कि इस योजना के तहत आप कुल चौबीस हजार रुपए आर्थिक सहायता प्राप्त कर सकते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के स्टूडेंट्स के लिए ये बेरोजगारी भत्ता बहुत मददगार साबित हो सकता है। Bihar में जमीन के डेढ़ लाख टुकड़ों का नहीं है कोई दावेदार। Bihar के कई निबंधन कार्यालयों में लगभग डेढ़ लाख जमीन के टुकड़ों का कोई दावेदार ही नहीं है। यह हाल Bihar में किसी एक निबंधन कार्यालय का नहीं, बल्कि कोसी, सीमांचल और पूर्वी Bihar के सभी निबंधन कार्यालयों का हाल है। आलम कुछ यूं है कि इन जमीनों का अभी तक कोई दावेदार सामने नहीं आया है, क्योंकि इनमें से अधिकतर दस्तावेज साल 2014 से 2019 के बीच के हैं। हालांकि कई दस्तावेज 20 साल से अधिक पुराने भी है। ऐसी संभावनाएं हैं कि इन दस्तावेजों में कई के तार बेनामी संपत्ति से भी जुड़ सकते हैं, जो जांच का विषय है। कई कार्यालयों में अब ये सड़ने के कगार पर है। विभाग ने ऐसे दस्तावेजों की सूची बनाकर नोटिस बोर्ड पर चस्पाया है। Bihar से उत्तर प्रदेश जाने के लिए एक और हाईवे को केंद्र सरकार ने दी मंजूरी। Bihar से उत्तर प्रदेश को जोड़ने के लिए अब एक और नए हाईवे का रास्ता साफ हो गया है, क्योंकि केंद्र सरकार ने इसको लेकर हरी झंडी दिखा दी है। यह सड़क Bihar के बक्सर जिले को उत्तर प्रदेश के वाराणसी से जोड़ेगी, जिसके बाद ही अब ये सड़क Bihar के बक्सर जिले को उत्तर प्रदेश के वाराणसी से जोड़ने के साथ साथ पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने इस सड़क के बारे में भी जानकारी दी है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि पीएम पैकेज 2015 का हिस्सा भी है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि एनएच तीन सौ उन्नीस ए के हिस्से में दो जगह पर बाईपास का निर्माण कराया जाना है। एक बाईपास बक्सर चौसा सड़क के हिस्से में है। यहाँ 20 किलोमीटर लंबा ग्रीनफील्ड बाईपास बनाया जाना है, जिसके जमीन अधिग्रहण का काम लगभग पूरा हो गया है। जेल में बंद कैदियों की ऑनलाइन होगी हाजिरी। जेल में बंद कैदियों की ऑनलाइन हो सकती है हाजिरी। Bihar में बढ़ रहे कोरोना के मामलों को देखते हुए अब जेल में बंद कैदियों में भी संक्रमण फैलने की आशंका जताई जा रही है। यही कारण है कि संक्रमण को ध्यान में रखते हुए जेल प्रशासन ने सभी कैदियों की हाजिरी ऑनलाइन करने का आग्रह किया है। जेल प्रशासन को डर है कि कोई भी कैदी संक्रमित हो जाता है तो पूरे जेल में कोरोना फैल जाएगा। इसको लेकर जेल आईजी ने न्यायाधीश से आग्रह किया है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कैदियों की हाजिरी करवाई जाए। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि Bihar में patna कोरोना का हॉटस्पॉट बन गया है। इसके अलावा कई जिलों में कैदी, न्यायाधीश और सुरक्षाकर्मी अब तक कोविड पॉजिटिव पाए जा चुके हैं।
Bihar में इस वर्ग को तेजी से संक्रमित कर रहा है ओमिक्रॉन। Bihar में कोविड 19 के मामलों में लगातार वृद्धि हो रही है। हालांकि इन सबके बीच राजधानी patna में भी मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, जिसका एक मुख्य कारण Omicron variant को बताया जा रहा है। जिसके बाद बीते दिन Bihar कोविड 19 के इस नए वेरिएंट में से किस वर्ग को सबसे ज्यादा खतरा है, इस बात की जानकारी निकल करके सामने आई है। जिसके तहत स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार तीसरी लहर में Bihar में 20 से 29 आयु वर्ग के लोग सर्वाधिक संक्रमित हुए हैं। इसी कड़ी में दूसरे पायदान पर 30 से उनचालीस आयु वर्ग के लोग हैं। अपर मुख्य सचिव की माने तो स्वास्थ्य विभाग ने 1 जनवरी से 10 जनवरी के बीच राज्य में मिले संक्रमितों के आधार पर आयु वर्ग संक्रमितों का आंकड़ा तैयार किया है। इसके साथ ही पुरुष और महिलाओं का भी अलग अलग आंकड़े तैयार किए गए हैं। आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में अब तक संक्रमितों में छियासठ दशमलव नौ प्रतिशत पुरुष और तैंतीस दशमलव एक प्रतिशत महिलाएं कोरोना की चपेट में आई हैं। Bihar विधान परिषद चुनाव में जीतन राम मांझी ने मांगा अपना हिस्सा। Bihar में पंचायत चुनाव के बाद विधान परिषद चुनाव को लेकर तैयारियां तेज हैं, जिसके बाद सभी पार्टियां चुनाव का हिस्सा बनने के लिए बेताब हैं। यही कारण है कि अपनी हिस्सेदारी को मांगने के लिए सभी दल में आवाज सुनाई दे रही है। इसी बीच बीते दिन जीतन राम मांझी ने भी विधान परिषद चुनाव को लेकर अपना हिस्सा मांगा है, जिसके तहत पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी अपनी पार्टी के लिए विधान परिषद की दो सीटें चाहते हैं। पार्टी प्रवक्ता दानिश रिजवान ने इस बाबत जानकारी दी है। साथ ही कहा है कि हमको Samastipur और Gaya में विधान परिषद की उम्मीदवारी चाहिए। उन्होंने कहा कि राजग में सभी घटक दलों को सम्मानजनक तरीके से हक चाहिए। हमने इसीलिए मात्र दो सीटों की मांग की है। हम पार्टी के लिए सम्मानजनक सीटें चाहते हैं और इसीलिए आगामी चुनाव में दोनों सीटों पर हमने दावेदारी की है। लालू प्रसाद यादव ने तेजस्वी और उनकी पत्नी को किया दिल्ली तलब। इस बार तेजस्वी और पत्नी रेचल उर्फ राजश्री संग दिल्ली में ही मकर संक्रांति का त्योहार मनाने वाले हैं, क्योंकि हाल ही में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने दोनों को ही दिल्ली तलब किया है। मिली जानकारी के अनुसार तेजस्वी हैदराबाद से लौटने के साथ ही बीते दिन पत्नी संग दिल्ली रवाना हो गए, जिसके बाद ही अब पूरा परिवार एक साथ मकर संक्रांति का त्योहार मनाएगा। हालांकि यह रेचल की पहली मकर संक्रांति है, जो शादी के बाद पहली बार वो अपने ससुराल वालों के साथ मनाने वाली है। Bihar विधान परिषद चुनाव में चिराग अपनाएंगे एकला चलो की रणनीति। Bihar विधान परिषद का चुनाव कुछ ही दिनों में होने वाला है। हालांकि इसको लेकर अभी तक कोई आधिकारिक तारीख की घोषणा तो नहीं हुई है, लेकिन सभी पार्टियों ने तैयारी शुरू कर दी है। इसी कड़ी में लोजपा अब Bihar विधान परिषद का चुनाव अपने दम पर लड़ने वाली है। इसको लेकर पार्टी में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया है। सभी चौबीस सीटों पर पार्टी चुनाव लड़ेगी। किसी भी दल या गठबंधन से समझौता नहीं किया जाएगा। प्रदेश प्रवक्ता की माने तो इन सीटों और पार्टी के उम्मीदवारों की घोषणा जल्द ही कर दी जाएगी। चंदन सिंह की माने तो केंद्रीय नेतृत्व ने पार्टी के Bihar संसदीय बोर्ड और प्रदेश इकाई से इस बाबत सर्वसम्मति निर्णय के आलोक में यह फैसला लिया है। इससे पहले लोजपा रामविलास की प्रदेश कार्यकारिणी और Bihar संसदीय बोर्ड की संयुक्त बैठक patna में श्रीकृष्णपुरी कार्यालय में हुई थी। इस बैठक में ही गहन विचार विमर्श के उपरांत विधान परिषद चुनाव अकेले लड़ने पर सर्वसम्मति से सहमति जताई गई है।
केंद्र सरकार ने Bihar सरकार को जारी किया आदेश। Bihar में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी जारी है। वहीं इन सब के बीच केंद्र सरकार की तरफ से Bihar में Bihar समेत सभी राज्यों को खास दिशा निर्देश जारी किया गया है, जिसके तहत बीते दिन केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने स्वास्थ्य विभाग को एक पत्र भेजकर 24 घंटे ऑक्सीजन का स्टॉक तैयार रखने को कहा है। पत्र में कहा गया है कि देश में Covid-19 के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, ऐसे में महामारी से बचाव के लिए मेडिकल ऑक्सीजन की आवश्यकता बढ़ सकती है, लिहाजा सभी राज्य ऑक्सीजन की पर्याप्त उपलब्धता सुनिश्चित करें। राजेश भूषण ने कहा है कि सभी अस्पतालों में ऑक्सीजन उपलब्ध रहे, इसके लिए कम से कम अड़तालीस घंटे का बफर स्टॉक रखा जाए। एक कैच पकड़ते ही विराट कोहली ने बनाया रिकॉर्ड। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का निर्णायक टेस्ट मैच केपटाउन के न्यूलैंड स्टेडियम में खेला जा रहा है। बीते दिन 12 जनवरी को दूसरा दिन रहा। इस दौरान भारतीय टीम के टेस्ट कप्तान विराट कोहली ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम किया। आपको बता दें, विराट कोहली इस मैच के दौरान अपना सौवां टेस्ट कैच पकड़ते हुए देखे गए। ऐसे में टेस्ट क्रिकेट में भारत की तरफ से सर्वाधिक कैच पकड़ने वाले कोहली छठे खिलाड़ी बन गए हैं। विराट कोहली ने बबूमा के रूप में अपना सौ कैच पकड़ा। बता दें कि पूर्व क्रिकेटर और भारतीय टीम के मुख्य कोच राहुल द्रविड़ भारत की तरफ से टेस्ट में सर्वाधिक विकेट लेने वाले खिलाड़ियों की लिस्ट में शीर्ष पर है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने 1709 में अपनी तीसरे भाई काम बख्श को हैदराबाद में हराया। उदयपुर के राणा ने 1818 में मेवाड़ प्रांत की रक्षा के लिए ब्रिटिश सेना के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना के अधिकारी डॉक्टर विलियम ब्राइडन 1842 में आंग्ल अफगान युद्ध में जिंदा बचे रहने वाले इकलौते ब्रिटिश सदस्य रहे। अंग्रेजों और सिखों के बीच अठारह सौ उनचास में चिलियनवाला में दूसरा युद्ध हुआ। असम में युवाओं ने अठारह सौ नवासी में अपनी साहित्यिक पत्रिका जोनाकी का प्रकाशन शुरू किया। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने हिंदू मुस्लिम एकता बनाए रखने के लिए 1948 में आमरण अनशन शुरू किया। उन्नीस सौ उनचास में अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय विंग कमांडर राकेश शर्मा का जन्म हुआ। उन्नीस सौ अठहत्तर में भारतीय अभिनेता अश्मित पटेल का जन्म हुआ। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुके आर एन माथलोकर का उन्नीस सौ इक्कीस में निधन आज के दिन हुआ था। शराबियों को पकड़ने में लगी नीतीश सरकार को सुप्रीम कोर्ट ने दिया धक्का। इन दिनों Bihar सरकार का पूरा ध्यान शराबियों पर नकेल कसने पर लगा हुआ है। यही कारण है कि हर दिन के साथ ही कोर्ट में दायर मुकदमों की संख्या बढ़ती जा रही है, जिससे ही नाराज सुप्रीम कोर्ट ने नीतीश सरकार की जमकर फटकार लगाई है। नीतीश सरकार शराब के मामले से जुड़े 40 अपील लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है, जिसके बाद क्या था, कोर्ट ने ये सारी याचिकाएं एक झटके में खारिज कर दी। Chief justice N V Ramana की खंडपीठ ने Bihar सरकार के वकील की दलीलों को सिरे से खारिज कर दिया है। मेरी जानकारी के अनुसार chief justice N V Ramana की खंडपीठ ने Bihar सरकार के वकीलों की दलीलों को सिरे से खारिज करते हुए इस मामले को लेकर कोर्ट की बेंच ने कहा है कि शराब के मामलों में Bihar में कोर्ट के कामकाज को बुरी तरह प्रभावित कर दिया है। Patna High Court का हाल यह है, वहां दायर किसी मामले को सूचीबद्ध करने में एक साल लग जा रहे हैं। मकर संक्रांति को देखते हुए सुधा ने की खास तैयारी। शुक्रवार को Bihar भर में मकर संक्रांति का त्योहार मनाया जाएगा। इसको लेकर अब तैयारियां तेज कर दी गई है, जिसमें दूध दही खाने का रिवाज है। यही कारण है कि सुधा ने लोगों की डिमांड को ध्यान में रखते हुए दूध और दही दोनों की पूरी व्यवस्था कर दी है। खबरों की माने तो कॉम्फेड द्वारा patna शहर में सुधा दूध की उपलब्धता सुनिश्चित करने हेतु सामान्य आपूर्ति वाहन के अलावा दो दही स्पेशल वाहन की व्यवस्था की गई है, जिसके माध्यम से पूरे शहर में दिनभर दही की आपूर्ति की जाएगी।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Rupa Kumari, Gautam Kumar, Babita Yadav, Pradeep Kumar, Rajiv Kumar, G K plus, Mukesh real life story, Nunnu Kumar, Rana Gupta, Prashant Nagar, Sunil Kumar, Vishal Kumar, Rajiv Kumar, Devgan Kumar, Ramakant Kumar, Dilip RCM, Suruchi Kumari, Nikhil Kumar Kushwaha. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है Rupa Kumari, Gautam Kumar, Babita Yadav, Pradeep Kumar, Rajiv Kumar, G K plus, Mukesh real life story, Nunnu Kumar, Rana Gupta, Prashant Nagar, Sunil Kumar, Vishal Kumar, Rajiv Kumar, Devgan Kumar, Ramakant Kumar, Dilip RCM, Suruchi Kumari, Nikhil Kumar Kushwaha. आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कोरोना की मार का सबसे ज्यादा असर किस क्षेत्र पर पड़ा है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।